हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे सोइल कंजर्वेशन मेजर्स के बारे में। तो आगे हम देखते हैं soil conservation measures mainly two types के होते हैं। First agronomic measures and then second mechanical measure. Agronomic measure को जहाँ पर less than two percent slope हो और जहाँ पर इरोजन प्रॉब्लम्स नॉट सेवर हो, मतलब ज़्यादा गंभीर ना हो, वहाँ पर इसका यूज़ किया जाता है। इसमें contour cultivation, tillage, mulching and strip cropping को इंक्लूड किया जाता है। फर्स्ट देखते हैं कंटूर कल्टीवेशन। इसमें क्रॉप्स का cultivation across the land slope grow किया जाता है। इसमें soil, soil fertility and water को कंजर्व किया जाता है। सेकंड है मल्चिंग। इसमें कोई भी मटेरियल को सोइल सरफेस पर अप्लाई किया जाता है जिससे इवोपोरेशन को रिड्यूस किया जा सकता है एंड सोइल वाटर को इम्प्रूव किया जाता है। For examples crop residues, leaves, manures, polythene film, films ETC को मल्चिंग के रूप में यूज़ कर सकते हैं। जनरली ड्राई रीजन्स में सो, सोइल मॉइस्चर को कंजर्व करने के लिए एंड इरोजन को रिड्यूस करने के लिए यह एक इम्पोर्टेंट प्रैक्टिस है। इसके बाद हम देखते हैं स्ट्रिप क्रॉपिंग। इसमें प्लांट्स को नेरो स्ट्रिप्स में across the land slope grow किया जाता है एंड इसमें इरोजन रेसिस्टिंग क्रॉप्स को अल्टरनेट रूप से इरोजन परमिटिंग क्रॉप्स के साथ बदल दी जाती है। नेक्स्ट देखते हैं सेकंड मैकेनिकल मेजर्स। इसमें generally slope more than two percent हो तब यूज़ में लिया जाता है और इसमें डिफरेंट डिफरेंट प्रैक्टिसेस होती है। फर्स्ट है कंटूर बंडिंग। जब स्लोप छः परसेंट हो तब कंटूर बंडिंग को अडोप्ट किया जाता है और हाई इन्फिल्ट्रेशन एंड परमिएबिलिटी वाले area arid and semi arid areas में यूज़ में लिया जाता है। देन सेकंड देखते हैं ग्रेडेड बंडिंग। जब पर ईयर रेनफॉल 800 mm से ज़्यादा हो तब इसको यूज़ में लिया जाता है और जहाँ पर लैंड स्लोप दो से दस परसेंट हो तो वहाँ के लिए यह सूटेबल होता है। इंडिया में mostly contour and graded bunding को यूज़ में लिया जाता है। थर्ड है सब सोइलिंग। सोइल की हार्ड पेन को ब्रेक करने के लिए सब सोइलर का यूज़ किया जाता है, जिसकी डेप्थ होती है तीस से साठ सेंटीमीटर एंड इंटरवल होता है नब्बे से एक सौ अस्सी सेंटीमीटर।
फोर्थ देखते हैं बेंच टेरेसिंग। इसमें हम स्लोप की रेंज 16 टू 33 परसेंट होती है और जनरली यह अंडुलेटिंग लैंड्स में यूज़ में लिया जाता है। फिफ्थ है जिंक टेरेसिंग। इसमें three to ten percent slope पर इसे अडोप्ट किया जाता है। लास्ट है वर्टिकल मल्चिंग। मोस्टली यह प्रैक्टिस कॉफ़ी गार्डन में यूज़ में ली जाती है।